तो बहुत लोगों के मन में ये डाउट होता होगा कि यहाँ पे Chromebook ले या फिर Laptop ले। तो देखो यार, Chromebook और Laptop इन दोनों में डिफरेंसेस है। तो क्या डिफरेंसेस है, क्या आप लोग को एक Chromebook लेना चाहिए और क्या यहाँ पे आप लोग को एक Laptop लेना चाहिए जहाँ पे विंडोज़ इंस्टॉल्ड है। तो ये कंफ्यूजन है जो इस वीडियो के अंदर हम लोग दूर करेंगे। तो इस वीडियो के साथ बने रहिएगा लास्ट तक, आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन है जो मैं शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए केक स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं fresh updates. अगर कंटेंट अच्छा लगता है चैनल का तो लाइक ज़रूर प्रेस करना, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। अगर नए हो चैनल पे तो नीचे सब्सक्राइब करने के बटन प्रेस करना, साइड में जो घंटी है वो दबाते हुए जो ऑल नोटिफिकेशन प्रेस करना ताकि कोई भी अपडेट आप fresh updates मिस ना करें। तो देखो यार, आप जब Laptop लेने की सोच रहे हो तो आपके मन में ख्याल आता होगा कि यहाँ पे मैं Chromebook लूँ या फिर विंडोज़ वाला एक Laptop लूँ, तो क्या मेरी सारी जो टास्क है जो विंडोज़ के अंदर होती है ये Chromebook कर देगा, क्या यहाँ पे Chromebook बहुत अच्छा होगा या फिर एक विंडोज़ होगा। तो ऐसी जो है कन्फ्यूजन आपके दिमाग में चलती रहती है और बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हो। बट स्टिल ये कन्फ्यूजन जो है आ सकता है, ऑब्वियस सी बात है, बट ये कन्फ्यूजन है ये वीडियो के अंदर दूर हो जाएगा। तो दोनों मान लीजिए कि ऑफिस में हम लोग काम करते हैं और यहाँ पे आपके पास भी विंडोज़ का एक एप्लीकेशन आप यूज़ करते हो, मैं भी वो एप्लीकेशन इंस्टॉल करना चाहता हूँ। मैं अगर यहाँ पे Chromebook लेता हूँ तो मेरा यहाँ पे काम नहीं बनेगा। शॉर्ट एंड सिंपल बात बताएं तो यहाँ पे देखो यार, Chromebook के अंदर आप लोग को देखने को मिलता है क्रोम ओएस, जो एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो डेवलप किया गया है वाया गूगल। और गूगल ने ये वाली जो ऑपरेटिंग सिस्टम निकाली है जो कि बहुत ही ज़्यादा फ्रेंडली है और बहुत ही ज़्यादा ईजी टू यूज़ है, बट यहाँ पर रेस्ट्रिक्शंस है बहुत ज़्यादा जो कि आप लोग एज एन इंडियन यूज़र आप लोग को दिक्कत दे सकता है। फर्स्ट दिक्कत जो है यहाँ पे देखो यार, विंडोज़ के बारे में ज़्यादा नहीं बताऊंगा, विंडोज़ सभी जानते हैं, विंडोज़ बहुत ही ज़्यादा वर्सटाइल है ऑपरेटिंग सिस्टम और ये माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा बनाया गया है। तो यहाँ पर देखो विंडोज़ में आप लोग को कोई भी दिक्कत नहीं आएगी रिगार्डिंग सॉफ्टवेयर यूसेज। तो यहाँ पे जितने भी सॉफ्टवेयर हैं, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस कह लीजिए और जितने भी सॉफ्टवेयर है, फोटोशॉप यूज़ करना है, प्रीमियर प्रो यूज़ करना है या फिर कोई भी सॉफ्टवेयर आप लोग पकड़ लीजिए, विंडोज़ के लिए अवेलेबल है। बट यही चीज़ क्रोम के लिए अभी तक अवेलेबल नहीं है, क्रोम ओएस के लिए ऐसा कुछ डेवलप नहीं किया गया है। तो आप मुझे अभी क्रॉस क्वेश्चन करोगे कि यहाँ पर जो है क्रोम ओएस के अंदर हम लोग जो है डायरेक्टली जो है प्ले स्टोर से सारे एप्लीकेशन को चला सकते हैं। हाँ बिल्कुल चला सकते हो दोस्तों। यहाँ पे जो क्रोम ओएस के अंदर आप लोग को यहाँ पे एक फीचर दिया गया है जहाँ पर आप लोग जो है सारे एंड्रॉयड एप्लीकेशन को चला सकते हो। अभी मुझे बहुत लोग पूछोगे कि यहाँ पे क्या मैं गेम्स खेल सकता हूँ। हाँ, अगर आपका जो है टच स्क्रीन एक आपने Chromebook खरीदा है तो यहाँ पे ऑब्वियसली आप लोग जो है प्ले स्टोर की गेम्स वगैरह को भी एंजॉय कर सकते हो। बात करें अगर विंडोज़ की तो यहाँ पर भी आप लोग जो है इम्यूलेटर वगैरह लगाकर जो है एंड्रॉयड एप्लीकेशन को वहाँ पर भी चला सकते हो। साथ ही साथ जो है यहाँ पर आप लोग जो है विंडोज़ की ऐप स्टोर की जितने भी एप्लीकेशन है वो तो चला सकते हो, और जितने भी बड़े बड़े सॉफ्टवेयर है जो विंडोज़ के लिए बनाया जाता है बहुत ही वर्सेटाइल होता है और वो सारे जो एप्लीकेशन है वहाँ पर चला सकते हो। तो विंडोज़ एक आइडियल चॉइस होता है सब यूज़र्स के लिए, चाहे आप लोग एंड्रॉयड एप्लीकेशन चलाना चाहते हो या फिर आप यहाँ पर विंडोज़ की सॉफ्टवेयर चलाना चाहते हो या फिर विंडोज़ ऐप चलाना चाहते हो, तो सारे चीज़ें जो है एक विंडोज़ ही अच्छी तरीके से संभाल सकता है। दूसरी चीज़ आती है स्टोरेज। स्टोरेज के मामले में देखो यार, यहाँ पे जो एंड्रॉयड का सिस्टम है यहाँ पे ज़्यादा स्टोरेज प्रीफर नहीं किया जाता। यहाँ पे आप लोगों को चार जी बी की रैम देखने को मिल जाएगी। कुछ हाई एंड जो Chromebook होती है उसके अंदर एट जी बी की रैम होती है, वो आप लोग एक्सपांड नहीं कर सकते। साथ ही साथ विंडोज़ की अगर बात करें तो यहाँ पे आप लोग जो है विंडोज़ लैपटॉप्स की, तो यहाँ पे आप लोग रैम को अपग्रेड कर सकते हो। इसकी हार्डवेयर जो स्पेसिफिकेशन होती है ना वो बहुत ज़्यादा तगड़ी होती है, जहाँ पे आप लोग जितना चाहे रैम वगैरह लगा सकते हो। साथ ही साथ स्टोरेज की बात आ रही है तो यहाँ पे एच डी की बात आती है तो Chromebook के अंदर बहुत ज़्यादा लिमिटेड होती है, one twenty eight G B, two fifty six G B maximum होती है यहाँ पर कैपेसिटी, जिसके अंदर आप लोग एडिशनल अगर चाहते हो तो आप लोग जो माइक्रो एस डी स्लॉट से उसको जो है एक्सपांड कर सकते हो या फिर यू एस बी से आप लोग जो है एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव वगैरह लगा सकते हो। लेकिन विंडोज़ में ऐसा नहीं है, विंडोज़ के अंदर आप लोग को one T B H D D plus S S D का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा वर्सेटाइल होता है इन टर्म्स ऑफ स्टोरेज, तो यहाँ पर भी विंडोज़ विनर हो जाता है। उसके बाद आती है यूज़र एक्सपीरियंस। यूज़र एक्सपीरियंस की बात करें, देखो क्रोम ओएस बहुत ज़्यादा फेमिलियर होता है, एक ब्राउज़र की तरह है। जैसे कि आपने गूगल क्रोम ब्राउज़र अगर आपने यूज़ किया तो उस तरीके से आप लोग जो है चीज़ों को ईजिली ब्राउज़ कर सकते हो। बहुत ही ईजी टू यूज़ है। अगर आप लोग एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हो तो उसी की तरह आप लोग को जो एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। जो लोग नॉर्मली ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं, जैसे कि उन लोग का टास्क है चीज़ों को ब्राउज़ करना है और यहाँ पे कुछ ऐप्स वगैरह यूज़ करना है, इंस्टाग्राम, फेसबुक वगैरह, सोशल मीडिया, और यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन टाइपिंग वगैरह की यूज़ करते हो, रिसर्च पर्पज़ के लिए यूज़ करते हो, तो यहाँ पे Chromebook ले सकते हो। यहाँ पे आप लोग को जो है कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। बट अगर आप लोग प्रोडक्टिविटी काम करते हो, जैसे कि फोटोशॉप वगैरह में काम कर रहे हो या फिर आप कुछ भी काम जो आप Chromebook में करते हो वो यहाँ पे करना चाहते हो, तो विंडोज़ में सारी चीज़ें आप लोग कर पाओगे। तो ये चीज़ें हैं। अगर मैं मीडिया टाइप की बात करूँ जैसे कि प्लेबैक वगैरह की, तो प्लेबैक के अंदर भी आप लोग को यहाँ पर जो है विंडोज़ के अंदर ज़्यादा फैसिलिटीज़ देखने को मिलेगी। अगर कोई भी यहाँ पे एक ऐसा फॉर्मेट है जो शायद से सपोर्ट नहीं कर रहा है विंडोज़ के अंदर, उसके लिए भी आप लोग को अलग से कोडेक का पैक मिल जाता है, जो इंस्टॉल करोगे तो उसके बाद जो है वो प्ले कर सकते हो। लेकिन क्रोम ओएस में भी दोस्तों सारे जो बेसिक जितने भी फाइल टाइप्स होते हैं सब सपोर्ट करता है, बट कुछ चुनिंदा जो शायद से रन नहीं कर सकता कभी, वो विंडोज़ रन कर सकता है। उसके बाद आती है बैटरी लाइफ। बैटरी लाइफ की बात करें तो क्रोम ओएस के अंदर आप लोग को बहुत ही तगड़ी बैटरी लाइफ देखने को मिलती है। देखो यार, एक क्रोम ओएस बहुत ही लाइट वेट ऑपरेटिंग सिस्टम तो है ही है, साथ ही साथ जो है इसका जो है उतना हीटिंग इशू भी नहीं होता है। यहाँ पे कुछ भी आप लोग को उतनी ज़्यादा दिक्कत देखने को नहीं मिलती है जैसे कि एक Windows Laptop में देखने को मिलता है। Windows Laptop बहुत ज़्यादा हीटअप भी हो जाता है, बहुत ज़्यादा प्रोसेस एक साथ कर भी सकता है और इसकी प्रोसेसर भी हाई एंड हो जाती है। तो यहाँ पर जो है आप लोग को थोड़ी बहुत जो है यहाँ पे बैटरी कम ही देखने को मिलती है एज़ कंपेयर टू एक क्रोम ओएस। बट आजकल जितने भी लैपटॉप्स आ रहे हैं वहाँ पर भी आप लोग को अच्छी खासी जो है बैटरी लाइफ देखने को मिल रही है as compare to a Chromebook. उसके बाद आती है प्राइस। दोस्तों यहाँ पे प्राइस जो है Chromebook स्टार्ट होती है अराउंड 25,000, 25,000 से स्टार्ट होता है वो 1 लाख क्रॉस कर जाता है। तो आप सोच रहे हो कि इतना कॉस्टली हो जाता है। हाँ, पिक्सल बुक जो है Chromebook जो गूगल की तरफ से है वो 1 लाख समथिंग है, वो मुझे अभी करंट प्राइस पता नहीं है, बट 1 लाख के ऊपर ही है उसका प्राइस। जहाँ पे आप लोग को कॉन्फ़िगरेशन अच्छी खासी मिलती है, बट वहाँ पर भी सेम दिक्कत आती है, लिमिटेड स्टोरेज है। साथ ही साथ जो है यहाँ पे आप लोग को उतनी ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी देखने को नहीं मिलेगी as compare to a Windows laptop. उसके बाद आती है गेमिंग। गेमिंग कहाँ पे कर सकते हो? ऑब्वियसली ये डायरेक्टली मैं कुछ ज़्यादा नहीं बताऊंगा, यहाँ पे डायरेक्टली गेमिंग के लिए आप विंडोज़ की गेमिंग लैपटॉप के साथ जाओ। ये Chromebook जो है दोस्तों ये गेमिंग के लिए बिल्कुल ही बनाना है, इसको अगर गेमिंग के लिए सोच रहे हो तो बिल्कुल गलत सोच रहे हो, आप लोग विंडोज़ को ही ऑप्ट करना चाहिए। अगला जो है दोस्तों वो है सिक्योरिटी। सिक्योरिटी की बात करें तो देखो यार सिक्योरिटी में यहाँ पर ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ना विंडोज़ विंडोज़ थोड़ी बहुत वल्नरेबल हो जाती है कभी कभार, बट जो है ऑपरेटिंग सिस्टम अगर बात करूँ क्रोम ओएस की, क्रोम ओएस एक ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो ऑनलाइन काम करता है। यहाँ पे आपकी जीमेल आईडी की नेसेसिटी होगी जब भी आप लोग कुछ काम करना चाहोगे तो जीमेल आईडी के साथ एसोसिएटेड होता है। तो यहाँ पे ज़्यादा जो है जितने भी फाइल्स है वो गूगल के सर्वर में रहता है और कुछ भी दिक्कत आती है तो आप वहाँ से जो है उसको रिकवर कर सकते हो। बट Windows Laptop में चांसेस ये होता है कि यहाँ पे जितने भी आप लोग एग्जीक्यूटिबल्स वगैरह डालते हो तो यहाँ पर जो है चांसेस होती है कि यहाँ पे मैलवेयर अटैक हो सकता है या फिर आपके फाइल्स करप्ट हो सकती है या फिर कुछ भी हो सकता है। तो ये जो है माइक्रोसॉफ्ट रिस्पॉन्सिबल नहीं होता है। तो आपकी गलती के कारण अगर कुछ होता है तो यहाँ पर जो है ये सिक्योरिटी के मामले में थोड़ा पीछे आ जाता है एज कंपेयर टू Chromebook. तो ये चीज़ें आप लोग को ध्यान रखनी है। तो अभी फाइनल क्वेश्चन आता है कि आप लोग को Chromebook लेना चाहिए या फिर विंडोज़ का लैपटॉप। तो देखो यार मैं डायरेक्टली कहना चाहूँगा, अगर आप लोग कुछ भी टास्क करना चाहते हो, ऑफिस वर्क, स्टूडेंट हो या फिर आप कुछ भी बाहर काम करना चाहते हो या फिर प्रोडक्टिव काम करना चाहते हो, तो आप लोग जो है डायरेक्टली विंडोज़ ही लैपटॉप चूज़ करना है, क्योंकि वहाँ पे होता है अपग्रेड ऑप्शन, साथ ही साथ जो है वर्सेटिलिटी आप लोग को देखने को मिल जाती है। आप लोग कहीं पर भी किसी से भी कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करवा सकते हो आपके लैपटॉप के अंदर जो आपकी नीड है, जो आप लोग को बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी दिखाई देगा। लेकिन ये Chromebook के मामले में ये सब आप लोग नहीं कर सकते। अभी अगर बात करते हैं कि इनको Chromebook लेना चाहिए, Chromebook उन्हें ही लेना चाहिए जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन, सोशल मीडिया के एप्लीकेशन यूज़ करते हैं, ऑन the go आप लोग को एप्लीकेशन के साथ ही रहना है। और यहाँ पर जो एक चीज़ मैंने कहना भूल गया था कि यहाँ पे क्रोम ओएस के अंदर आप लोगों को हमेशा इंटरनेट की ज़रूरत होगी, जिसकी मदद से ही ये Chromebook चलता है ज़्यादातर। और यहाँ पे ऑफलाइन एप्लीकेशन कुछ कुछ इंस्टॉल करके रख सकते हो, बट ज़्यादातर जो है लैपटॉप फंक्शन नहीं करता है जब इंटरनेट एक्सेस नहीं होता है। और एक चीज़ है, विंडोज़ आप लोग ऑफलाइन भी यूज़ कर सकते हो, इंटरनेट हो चाहे ना हो, आप लोग बहुत सारी एप्लीकेशंस हो गई, आप लोग के हर एक टास्क जो है कर सकते हो without the access of internet. तो यहाँ पर जो है डायरेक्टली आप लोग स्ट्रेट फॉरवर्ड मैं कहता हूँ कि आप लोग जो है अगर आप लोग सिर्फ और सिर्फ ऐसी सोशल मीडिया टास्क करना चाहते हो, एंटरटेनमेंट रिलेटेड टास्क करना चाहते हो, या फिर आप जो है यहाँ पे रिसर्च पर्पज़ के लिए ब्राउजिंग वगैरह करना चाहते हो, then Chromebook is good to go. इसके साथ आप लोग day to day research purpose के लिए यूज़ कर सकते हो, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। बट ज़्यादातर लोग जो है प्रीफर करेंगे इन इंडिया एक विंडोज़ का लैपटॉप जो 100% आप लोग को जो है बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी देगा और साथ ही साथ जो है यहाँ पे वैल्यू फॉर मनी भी आप लोग को देखने को मिलेगा। तो I hope आपकी कन्फ्यूजन दूर हो गई। अगर आपको कोई भी डाउट है या फिर कोई भी मैंने गलती वगैरह की तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताना, मैं ऑब्वियसली आप लोग को रिप्लाई करूँगा। और जाकर इंस्टाग्राम में फॉलो करो और कुछ भी पर्सनली क्वेश्चन कुछ पूछना है जाकर वहाँ पे डीएम कर देना, एक दो दिन में रिप्लाई ज़रूर आ जाएगा। तो मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay alert, stay safe, bye.